पश्चिमी तुर्की और ग्रीक बॉर्डर पर शुक्रवार को भूकम्प के तेज जटके महसूस किये गए रिक्टर स्केल पर तीवरता साथ तक मापी गई है भूकम्प के बाद ग्रीक में सुनामी ने दस्तक दे दी है भूकम्प ने तुर्की में भारी तबाही मचाई है इजमिर में कई जगाई मारतें गिर गई शहर के महापौर कारियाले के प्रवक्ता ने बताया कि भूकम्प के जटके इजमिर शहर में महसूस किये गए और इसकी तीवरता रिक्टर पैमाने पर 6.6 आकी गई है तुर्की के स्वास्थ मंतरी फहरेतीन कोका ने ट्वीट करके बताया कि कम से कम 4 लोग मारे गए हैं और 120 लोग घायल है उन्होंने बताया कि 38 एंबुलेंस, 2 एंबुलेंस हेलिकॉप्टर और 35 बचाओ दलों को इजमिर में लगाया गया है इससे पहले राश्ट्री आपदा और आपात प्रबंधन कारियाले ने भी भुकम्प की यही तिर्था बताई थी इसका केंडर इजमिर शहर के समीब सिफर लिसियर में दर्ज किया गया है तुर्की के पत्रकार मौसिन मुगल ने कहा कि अभी तक 6 लोगों की मौत की जानकारी है 200 से ज़्यादा लोग घायल हुए है 20 इमारतें गिरी हैं राहत और बचाओ कारे जारी है उन्होंने कहा कि बारिश के कारण राहत और बचाओ कारे में बाधा आ रही है जहां इमारत गिरी हैं वहां से अब तक 70 लोगों को बचाया गया है ग्रीक मीडिया के मुताबिक भुकम्प से समोस के पूर्वी ईजियन सागर द्वीव पर एक मिनी सुनामी का भी कारण बना इमारतों को नुकसान पहुँचा है अमेर्की जियोलोजिकल सर्वे के मुताबिक भुकम्प का केंदर गिरीस के नोन कॉरलोवसियन शहर के उत्तरपुरों में 14 किलोमेटर की दूरी पर था इस खबर पर हमारी नजर बने हुई है देश और दुनिया की बाकी खबरों की अपडेट्स के लिए हमारे चैनल लोकमत हिंदी को सबस्ट्राइब कर लीजिए अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक और फॉलो कर लीजिए